नमस्कार, Nepal ने भारत को ईंट का जवाब पत्थर से दिया है। यानी भारत ने अखंड भारत का नक्शा पास किया तो Nepal ने जन स्तर पर ग्रेटर नेपाल का नक्शा पास कर दिया है। Nepal की सोशल मीडिया को चेक करेंगे तो उसमें पहाड़ी समुदाय हो, चाहे तराई समुदाय हो और चाहे हिमालयी समुदाय हो, सबका एक ही कहना है कि ग्रेटर नेपाल का जो नक्शा है उसे ऑफिशियल तरीके से पास करके Nepal की पार्लियामेंट में लगाना चाहिए। यहाँ पर balenshah नाम के एक युवक हैं, काठमांडू के मेयर। उन्होंने अपने ऑफिस में ग्रेटर नेपाल का नक्शा लगाया है और उनके पक्ष में बहुत सारे Nepal के युवा काठमांडू की सड़कों पर नारेबाजी भी किए हैं। ग्रेटर नेपाल का नक्शा आने वाले पाँच साल में लगभग पास हो जाएगा, क्योंकि हम दो साल पहले ही कह चुके थे कि Nepal एक न एक दिन ग्रेटर नेपाल का नक्शा पास करेगा। और आज से चार दिन पहले की वीडियो में भी कहा था हमने कि Nepal की जनता सरकार पर दबाव डालेगी कि ग्रेटर नेपाल का नक्शा पास हो, और Nepal की जनता ऐसा करने लग गई है। ग्रेटर नेपाल का नक्शा पास करने का मतलब है भारत और Nepal के बीच सीधे युद्ध की बात, क्योंकि इस नक्शे के आधार पर Nepal भारत से साठ हजार स्क्वायर किलोमीटर जमीन मांगता है। सत्रह सौ अड़सठ से अठारह सौ पंद्रह तक Nepal ने बहुत सारे हिस्से पे कब्जा किया था, उसी जमीन को Nepal वापस मांग रहा है। और दोस्तों, सबसे बड़ी बात है कि Nepal में भारत विरोध का इस्तेमाल वोट बैंक के लिए किया जाता है। अब आप balenshah को देख सकते हैं, जो कि एक साधारण मेयर थे और आज की डेट पर वो Nepal के एक बड़े नेता बन चुके हैं। पूरे Nepal में balenshah ट्रेंड चल रहा है इस समय, और balenshah को लोगों ने सबसे बड़ा देशभक्त नेता बताया है। जो balenshah के विरोधी भी थे वो भी अब balenshah को देशभक्त बता रहे हैं। क्यों? क्योंकि balenshah ने भारत विरोध करते हुए ग्रेटर नेपाल का नक्शा अपने कार्यालय में लगाया, इसलिए वो Nepal में हीरो बन गए। और Nepal में यदि अपनी राजनीति चमकानी हो, वोट पाने हो, तो ये जनता को बताना पड़ता है कि मैं सबसे ज़्यादा भारत विरोधी हूँ और मैं सबसे ज़्यादा चीन समर्थक हूँ। जो नेता ऐसा करता है उसे ही वोट पड़ते हैं। balenshah ने भारत विरोध करके ग्रेटर नेपाल का नक्शा अपने कार्यालय में लगा के नेपाली जनता को ये बताने का प्रयास किया है कि मैं ही Nepal का सच्चा देशभक्त हूँ। इसलिए balenshah इस समय Nepal में ट्रेंड कर रहे हैं Nepal की मीडिया में, और नेपालियों द्वारा उन्हें सच्चा देशभक्त बताया जा रहा है। यानी वोट बैंक की राजनीति के तहत आने वाले चार पाँच साल में ग्रेटर नेपाल का नक्शा Nepal सरकार ऑफिशियली तरीके से पास कर सकती है और उसे अपने पार्लियामेंट में लगा सकती है, क्योंकि भविष्य में किसी पार्टी को लगेगा कि मेरे को मैं हार सकता हूं तो वो क्या करेगी, ग्रेटर नेपाल का मुद्दा उठा देगी कि कहेगी, विपक्षी पार्टी कहेगी सत्तारूढ़ पार्टी से कि आप ग्रेटर नेपाल का नक्शा लगाओ, नहीं तो आप देशद्रोही हो, जैसे कि काला पानी लिपुलेख के नक्शे में हुआ था। ओली ने कहा था कि हम काला पानी का नक्शा पास नहीं करेंगे, काला पानी की जमीन ही ले आएंगे, लेकिन विपक्षी दलों ने इतना प्रेशर दे दिया ओली के ऊपर कि ओली को मजबूर होके काला पानी का नक्शा पास करना ही पड़ेगा। यही चीज होगा ग्रेटर नेपाल के नक्शे के साथ में। फ्यूचर में किसी पार्टी को लगेगा कि उसे जीतना ही जीतना है तो वो ग्रेटर नेपाल का नक्शा पास करेगी ताकि उसके वोट बढ़े। तो नेपाल में ग्रेटर नेपाल का इस्तेमाल, काला पानी का इस्तेमाल केवल वोटों के लिए किया जाता है, लेकिन इससे होता क्या है, जनता दुश्मन बन जाती है। वही नेपाल में भी पाकिस्तान वाला ही सिस्टम चलता है। पाकिस्तान में जो भारत को जितना गाली देगा उसी को बड़ा नेता माना जाएगा। वैसे ही नेपाल में जो भारत विरोधी काम करेगा उसी को बड़ा नेता माना जाएगा। तो लगभग पाँच साल के अंदर ही अंदर ग्रेटर नेपाल का ऑफिशियली नक्शा पास होने वाला है और हमारी भविष्यवाणी कभी झूठ नहीं हो सकती है। ये भारत के लिए बहुत बड़ा नुकसान होगा, क्योंकि फिर भारत को एक और देश से युद्ध के लिए तैयार रहना पड़ेगा और वो देश होगा नेपाल, क्योंकि नेपाल भारत की साठ हजार स्क्वायर किलोमीटर जमीन पर दावा कर रहा है। ग्रेटर नेपाल का मतलब यही होता है। और नेपाल के एक नेता हैं रवि लामिछाने, ये भी ग्रेटर नेपाल का इस्तेमाल कर सकते हैं राजनीति में आगे बढ़ने के लिए, क्योंकि अब नेपाल में वही आगे बढ़ेगा जो भारत को गाली देगा, जो भारत विरोधी काम करेगा। हालांकि सत्ता में बैठने के बाद नेपाल के सारे नेता भारत का ही कहना मानेंगे या कुछ चीन का मानेंगे, कुछ अमेरिका का मानेंगे, फिर उन्हें नेपाली जनता से कोई मतलब नहीं होगा। और नेपाल के जो नेता हैं भारत विरोध करके वोट ले लेंगे, उसके बाद जब सत्ता में आएंगे तो उन्हें भारत से अपने संबंध सुधारने ही होंगे, क्योंकि तब उनको पता है कि यदि भारत से संबंध बिगाड़ देंगे तो हमारी अर्थव्यवस्था चौपट हो जाएगी। इसलिए नेपाल में ग्रेटर नेपाल, काला पानी, इनका जो यूज किया जा, जा रहा है वो केवल वोट बैंक के लिए किया जा रहा है। जैसे भारत पाकिस्तान और चीन का इस्तेमाल करता है वोट बैंक के लिए, वैसे नेपाल भारत का इस्तेमाल करता है वोट बैंक के लिए, पाकिस्तान भारत का इस्तेमाल करता है वोट बैंक के लिए, यानी भारत विरोध का इस्तेमाल करना। तो लगभग जान लीजिए, नेपाल में जब तक लोकतंत्र है तब तक नेपाल में वोट बैंक के इस्तेमाल के लिए भारत विरोध किया जाएगा। इसलिए नेपाल से लोकतंत्र का हटना अति आवश्यक है भारत के लिए, नहीं तो भविष्य में एक और दुश्मन खड़ा होगा नेपाल नाम का, जो कि अपनी एक लाख सेना सहित भारत से लड़ने के लिए तैयार रहेगा। धन्यवाद दोस्तों।